My dear student आपका स्वागत है Shubham lecturer चैनल पर। फ्रेंड, इस वीडियो में मैं आपको अन्योन्य प्रेरण के बारे में बताऊंगा। यह टॉपिक विद्युत चुंबकीय प्रेरण नामक लेसन से लिया गया है। तो अन्योन्य प्रेरण क्या होता है और इसकी पूरी प्रोसेस कैसे होती है तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और मैंने इस लेसन के कई अन्य टॉपिक भी बता दिए हैं, जैसे अन्योन्य प्रेरण से पहले मैंने आपको स्वप्रेरण बताया और फैराडे का विद्युत चुंबकीय प्रेरण संबंधी दोनों नियम बताए, लेंज का नियम, ठीक है। तो चलिए आज हम लोग देखते हैं कि अन्योन्य प्रेरण क्या होता है। तो इसे इंग्लिश में कहते हैं mutual induction. तो अन्योन्य प्रेरण क्या है फ्रेंड, सिंपली मैं आपको समझा देता हूं कि जब दो कुंडलियों को एक साथ आपस में रखा जाता है और अगर उसमें से एक में धारा प्रवाहित की जाए, जैसे मान लीजिए एक है और ये एक है, अगर इसमें से धारा प्रवाहित की जाए, पास पास रखी हो फ्रेंड, यहाँ पर नहीं यहाँ पर रखी हो, तो इनमें जब एक में धारा प्रवाहित अगर की जाए तो दूसरे में स्वयं विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाता है। तो इस घटना को हम कहते हैं अन्योन्य प्रेरण। चलिए देखते हैं इसका डेफिनेशन, फिर उसके बाद हम आपको चित्र की सहायता से भी समझाएंगे। बहुत ही अच्छे से इस चित्र के द्वारा आप अच्छे से समझ सकते हैं किसको, mutual induction को। तो चलिए देखते हैं कि mutual induction क्या है। तो जब दो कुंडलियों को, क्या फ्रेंड, दो कुंडली, यानी कि इसमें आपको दो कुंडली लेना है। तो जब दो कुंडलियों को पास पास, यानी कि दोनों को आस पास रखना है, तो जब दो कुंडलियों को पास पास रखकर किसी एक कुंडली में धारा प्रवाहित किया जाता है या फिर धारा के मान में अगर परिवर्तन किया जाता है तो दूसरी कुंडली में एक प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाता है और विद्युत चुंबकीय प्रेरण की इस घटना को कहते हैं हम लोग अन्योन्य प्रेरण। तो फ्रेंड सिंपली आप लोगों को डेफिनेशन से ही समझ में ये आ चुका होगा, मेरी आशा है। नहीं आया तो चित्र की सहायता से तो आ ही जाएगा। चलिए देखते हैं एक बार फिर से कि इसका डेफिनेशन क्या है। जब दो कुंडली हम लें और उसे ऐसे पास पास रख दें, जैसे मान लीजिए दोनों कुंडली हैं, ये दोनों पास पास हैं, ठीक है। अब इस वाले में अगर हम धारा प्रवाहित करें तो क्या होगा, इसमें भी एक विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाएगा। ये जब धारा सर्किट में जाएगी तो इसमें भी एक स्वयं विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाएगा और इसी घटना को हम कहेंगे अन्योन्य प्रेरण, यानी कि प्रेरण के द्वारा क्या होगा, उत्पन्न विद्युत वाहक बल। देखिए जब दो कुंडलियों को हम पास पास रखें तो उसमें से किसी एक कुंडली में धारा अगर हम प्रवाहित करें तो दूसरी धारा का मतलब क्या है, जैसे हम किसी सर्किट से जोड़ दें या बैटरी से धारा प्रवाहित करें तो यही है धारा, ठीक है। तो कुंडली धारा प्रवाहित किया जाता है तो दूसरी कुंडली में एक प्रेरित विद्युत वाहक बल स्वयं ही उत्पन्न हो जाता है। तो विद्युत चुंबकीय प्रेरण की इस घटना को हम कहते हैं अन्योन्य प्रेरण। चलिए चित्र की सहायता से अब समझ लेते हैं। तो देखिए जैसा कि मैं आपको बता चुका हूं कि इसमें दो कुंडलियां हमको लेना है। एक ये कुंडली है फ्रेंड, कुंडली ये देखिए इस तरह की जो आपको स्ट्रक्चर दिख रही है कुंडली है, ठीक है। तो एक कुंडली है, एक ये, तो इसे आप लोग लिख सकते हैं फ्रेंड प्राइमरी कुंडली, यानी कि प्राथमिक कुंडली। इसे लिख सकते हैं सेकेंडरी कुंडली, यानी कि ये दूसरी कुंडली है, ठीक है। तो प्राथमिक कुंडली, ये द्वितीयक कुंडली। अब क्या करना है आपको कि इसी डेफिनेशन के हिसाब से देखिए कि जब दो कुंडलियों को, ये दोनों क्या है, कुंडली हैं। कुंडली क्या होती है, तारों से लिपटी हुई एक संरचना होती है, ठीक है। तो जब दो कुंडलियों को पास पास रखा जाता है, देखिए ये भी रखा, ये भी आपस में एक साथ रखे हुए हैं बगल में, ठीक है, पास पास रखे हुए हैं। तो देखिए फ्रेंड, यहाँ पर इसमें क्या क्या लिया है मैंने, एक कुंडली ली है, ये पूरा सर्किट है, इसमें एक कुंजी लगी हुई है के, और बैटरी लगी हुई है बी। बैटरी का मतलब क्या होता है, बैटरी जिससे अगर हम सर्किट को जोड़ें तो धारा प्रवाहित होगी इसमें, ठीक है। तो इस सर्किट में तीन चीजें लगी हुई हैं, एक कुंडली लगी हुई है, एक बैटरी लगी हुई है, एक कुंजी लगी हुई है। तो जब हम इस कुंजी को आपस में यानी कि ऑन रखेंगे, तब धारा अगर बैटरी से हम प्रवाहित करते हैं, बैटरी को से जोड़ते हैं अगर इस कुंडली को, तो क्या होगा, इसमें से ऐसे धारा बहेगी। क्या बहेगी, आई, धारा बहेगी। अब जब धारा बहेगी फ्रेंड तो एक कुंडली से होकर जाएगी, ठीक है। ये पूरा सर्किट ऐसे जुड़ जाएगा जब आप इसे ऑन करेंगे कुंजी को, ठीक है। तो इसमें बैटरी से जब हम इस सर्किट को जोड़ेंगे तो इसमें एक धारा बहेगी, और आपको पता है कि जब धारा बहती है किसी सर्किट में तो उसके चारों ओर एक मैग्नेटिक फील्ड उत्पन्न हो जाता है, चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है। मैं आपको पहले भी बता चुका हूं और बायो सेवर्ट जी ने भी इसी के बारे में बताया था, ठीक है, कि जब किसी सर्किट में धारा बहती है तो धारा के चारों ओर एक चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है। तो देखिए यहाँ पर जब हमने बैटरी से जोड़ा इस सर्किट को तो इसमें धारा बही, और जब धारा बही तो ये जो कुंडली है इसमें भी धारा बहेगी, और जब धारा बहेगी फ्रेंड तो इसके चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाएगा, बी उत्पन्न हो जाएगा, ठीक है, चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाएगा। अब जब चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा तो इसमें से चुंबकीय बल रेखाएं भी उत्पन्न हो जाएंगी। तो ये आपको याद रखना है कि क्या होगा, जब चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा तो इसमें चुंबकीय बल रेखाएं उत्पन्न हो जाएगी, ऐसे गोल गोल, ठीक है। तो जब चुंबकीय बल रेखाएं उत्पन्न हो जाएंगी तो मैंने आपको बताया है कि चुंबकीय बल रेखाओं की संख्या के माप को ही हम कहते हैं चुंबकीय फ्लक्स। क्या कहते हैं, चुंबकीय फ्लक्स, यानी कि चुंबकीय बल रेखाओं की संख्या के माप को हम चुंबकीय फ्लक्स कहेंगे। तो देखिए यहां पर जब मैंने धारा इसमें प्रवाहित की तो इसके चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हुआ। जब चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा तो चुंबकीय बल रेखाएं भी उत्पन्न होंगी, और जब चुंबकीय बल रेखाएं ढेर सारी हो जाएंगी तो इन्हें हम कहेंगे चुंबकीय फ्लक्स, ठीक है। तो I hope कि आपको इतना तो समझ में आ चुका होगा। तो क्या होगा, जब चुंबकीय फ्लक्स के मान में हम बढ़ाएंगे, मान को में वृद्धि करेंगे, और वृद्धि कैसे होगी, जब हम धारा के मान में वृद्धि करेंगे। अगर हम धारा के मान को बढ़ाएंगे तो क्या होगा, इसमें चुंबकीय बल रेखाओं की संख्या भी बढ़ेगी, ठीक है, क्योंकि जब धारा ज्यादा बहेगी तो उसमें चुंबकीय क्षेत्र ज्यादा उत्पन्न होगा, और जब ज्यादा उत्पन्न होगा तो चुंबकीय बल रेखाएं ज्यादा उत्पन्न होंगी, और जब चुंबकीय बल रेखाएं ज्यादा उत्पन्न होंगी तो चुंबकीय फ्लक्स का मान भी बढ़ जाएगा, ठीक है। तो जब इसमें धारा बहेगी तो इसमें से चुंबकीय फ्लक्स के मान में जब हम वृद्धि करते हैं तो इसमें एक प्रेरित धारा उत्पन्न हो जाएगी इस सर्किट में। प्रेरित धारा यानी कि प्रेरण के कारण धारा। तो इस सर्किट में जो है फ्रेंड चुंबकीय बल रेखाएं जब आएंगी तो इस कुंडली में चुंबकीय बल रेखाओं में जब हम परिवर्तन करेंगे तो प्रेरित धारा उत्पन्न हो जाएगी, और प्रेरित धारा उत्पन्न होगी तो क्या होगा, प्रेरित धारा इसमें उत्पन्न हो जाएगी तो इसमें भी एक विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाएगा, और इसी घटना को हम कहते हैं अन्योन्य प्रेरण। तो फ्रेंड I hope कि आपके समझ में आ चुका होगा। तो एक बार चित्र को फिर से समझने का प्रयत्न कीजिए कि दो कुंडलियां आपस में रखी हुई हैं, इस सर्किट में क्या क्या है, बैटरी है, इसे हम बैटरी कहते हैं, ठीक है। और बैटरी है फ्रेंड, और इसमें क्या लगा हुआ है, ये जो लगी हुई हैं कुंडलियां, ठीक है, इसमें कुंजी भी लगी हुई है और इसमें कोई स्रोत नहीं है। इस वाले जो फ्रेंड ये कुंडलियां हैं, सेकेंडरी कुंडली, द्वितीय कुंडली, तो इसमें कोई स्रोत नहीं है। अब देखिए इसी के कारण इसमें उत्पन्न होगा क्या, प्रेरित धारा, और प्रेरित धारा के कारण ई यानी कि प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाएगा। तो देखिए इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स कैसे, जब हमने बैटरी से इस सर्किट को जोड़ा तो इसमें धारा बही, जब धारा बही तो पूरे सर्किट में बहा, इस कुंजी को अगर हमने बंद किया, ठीक है। अब क्या होगा फ्रेंड, जब धारा बहेगी तो कुंडली जो है फ्रेंड इसके चारों ओर, इस जब धारा बहती है तो उसके चारों ओर एक चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है। तो जब चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा तो चुंबकीय बल रेखाएं उत्पन्न होंगी। चुंबकीय बल रेखाएं क्या करेंगी, इस कुंडली के पास, इस कुंडली में जो कुंडली है इसके पास जाएंगी, ठीक है। और जब हम इसके धारा के मान में और ज्यादा परिवर्तन करेंगे तो क्या होगा, चुंबकीय बल रेखाओं की संख्या और बढ़ेगी, जिससे इसमें भी कुछ चुंबकीय बल रेखाएं उत्पन्न हो जाएंगी। और जब चुंबकीय बल रेखाएं उत्पन्न होंगी तो प्रेरित धारा उत्पन्न होगी और विद्युत वाहक बल भी उत्पन्न हो जाएगा, और इसी घटना को हम कहते हैं अन्योन्य प्रेरण। तो फ्रेंड सिंपली आप लोग समझिए कि जब दो कुंडलियों को पास पास रखा जाता है तो उसमें से अगर एक में हम धारा को प्रवाहित करें, आई को प्रवाहित करें, ठीक है, स्मॉल आई को प्रवाहित करें, तो क्या होगा, ये फ्रेंड कैपिटल I नहीं रहेगा, स्मॉल आई रहेगा, ठीक है। तो जब हम धारा को प्रवाहित करें तो इस एक कुंडली में जब हमने धारा को प्रवाहित किया तो दूसरे में भी अगर विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाए तो इस घटना को कहते हैं अन्योन्य प्रेरण, mutual induction. तो फ्रेंड I hope कि आपके समझ में आ चुका होगा। तो हम लोग एक बार फिर से डेफिनेशन को देखते हैं। तो जब दो कुंडलियों को पास पास रखकर किसी एक कुंडली में धारा प्रवाहित की जाती है तो दूसरी कुंडली में एक प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाता है। विद्युत चुंबकीय प्रेरण की इस घटना को अन्योन्य प्रेरण कहते हैं। चित्र भी मैंने आपको समझाया कि दो कुंडली है, एक में धारा प्रवाहित की गई तो इसमें चुंबकीय बल रेखाएं उत्पन्न हुई और इसमें भी विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो गया, तो इसे कहते हैं अन्योन्य प्रेरण। फ्रेंड मेरी आशा है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो फ्रेंड इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, हम मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ एक दूसरे और एक नए वीडियो में। तो तब तक के लिए फ्रेंड धन्यवाद।